नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Easy Naukri यूट्यूब चैनल। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे bengal, Tamil Nadu, असम, kerala चुनाव 2021 करंट अफेयर। तो दोस्तों हाल ही में इनके परिणाम संपन्न हुए थे चुनाव 2021 के, उससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण वीडियो है दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। दोस्तों bengal विधान चुनाव के नतीजे आ चुके हैं। इसमें दोस्तों सबसे पहले बता दूं, बहुमत हासिल करने के लिए कितनी सीट चाहिए bengal विधानसभा जो आ, विनर जीती है, AITC जीती है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, इसका मैं एमसीक्यू भी क्लियर कराऊंगा आगे एमसीक्यू क्वेश्चनों में। तो दोस्तों सबसे पहले बता दूं इसमें बहुमत हासिल करने के लिए कितनी सीट चाहिए। तो दोस्तों अगर टोटल सीट की मैं बात करूं विधानसभा की, तो दोस्तों इसमें विधानसभा bengal में दोस्तों दो सौ चौरानवे सीट याद रखिएगा। दो सौ चौरानवे में से अगर कोई पार्टी एक सौ अड़तालीस सीट हासिल कर लेती है तो उसे बहुमत मिल जाता है, सिंपल मेजोरिटी से जीत जाती है। तो दोस्तों याद रखिएगा इसमें एक सौ अड़तालीस चाहिए बहुमत हासिल करने के लिए, याद रखिएगा। और टोटल bengal में कितनी विधानसभा सीट है तो दोस्तों वो है दो सौ चौरानवे, ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। एक चीज़ मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो election हुए थे bengal में उसमें से केवल दो सौ बानवे विधानसभा क्षेत्रों पर ही election आयोजित हुए हैं। दो विधानसभा क्षेत्रों में दोस्तों मई में आयोजित होंगे, क्योंकि दोस्तों कोरोना लहर आ गई थी बीच में, इसलिए election कमीशन ने बीच में ही रोक दिया था। तो अभी दो विधानसभा क्षेत्रों पर चुनाव होने बाकी हैं जो कि दोस्तों मई में होंगे, याद रखिएगा। अभी दो सौ बानवे के रिजल्ट घोषित हुए हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। bengal विधानसभा चुनाव 2021 में किस पार्टी ने बहुमत हासिल कर लिया है? तो दोस्तों ये हासिल कर लिया है AITC ने। AITC की फुल फॉर्म क्या है? ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, याद रखिएगा, जिसकी Mamta Bannerjee हैं। और दोस्तों इसने करीब दो सौ तेरह सीट जीत ली हैं, याद रखिएगा। और बीजेपी ने इसमें जीती हैं सतहत्तर सीट। तो अभी मैंने बताया था बहुमत के लिए दोस्तों कितनी सीट चाहिए थी ऊपर एमसीक्यू क्वेश्चनों में, तो दोस्तों मेजोरिटी के लिए केवल एक सौ अड़तालीस सीट चाहिए थी, याद रखिएगा। और किस AITC ने कितनी जीती तो दो सौ तेरह जीत ली है, याद रखिएगा। तो AITC जीत गई है ये दोस्तों चुनाव। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, bengal विधानसभा चुनाव 2021 में किन दो विधानसभा क्षेत्रों में अभी चुनाव होना बाकी है? तो मैंने आपको बताया दोस्तों दो सौ चौरानवे दोस्तों विधानसभा क्षेत्र हैं bengal में, इसमें दो सौ बानवे पे election हुए हैं, दो छूट गई हैं। तो दो कौन कौन सी छूटी गई हैं? एक छूटी गई है जंगीपुर, एक शमशेरगंज, ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। इन पर मई में चुनाव होने बाकी हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
bengal विधानसभा चुनाव 2021 में Mamta Bannerjee किस विधानसभा क्षेत्र से चुनाव हार गई हैं? तो दोस्तों जो कंस्टिट्यूएंसी थी उनकी Mamta Bannerjee की, ये लड़ी थी नंदीग्राम से, याद रखिएगा। और इसमें Mamta Bannerjee करीब डेढ़ हज़ार वोटों से डिफीट हो गई हैं। दोस्तों अगर मैं बताऊं बीजेपी की बात करूं तो यहाँ बीजेपी के एक शख्स खड़े हुए थे जिनका नाम है शुभेंदु अधिकारी। इनका नाम है शुभेंदु अधिकारी। इन्होंने दोस्तों बीजेपी के हैं शुभेंदु अधिकारी, इन्होंने दोस्तों AITC की Mamta Bannerjee को हरा दिया है, याद रखिएगा। और दोस्तों नंदीग्राम में ये रिजल्ट, ये सबसे बड़ा चुनाव था नंदीग्राम का, जहां से जो West Bengal की सीएम है Mamta Bannerjee वो खड़ी हुई थी। साथ के साथ बीजेपी के एक बड़ी शख्सियत शुभेंदु अधिकारी भी खड़े हुए थे, उन्होंने दोस्तों नंदीग्राम से Mamta Bannerjee को हरा दिया, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। kerala विधानसभा की बात करूं तो दोस्तों kerala विधानसभा चुनाव 2021 में बहुमत हासिल करने के लिए कितनी सीट चाहिए? तो दोस्तों kerala में टोटल सीट कितनी है? 140। और दोस्तों इसके आधे कर दें तो आधे से एक ज़्यादा कर दें तो कितनी हो जाएगी? तो वो सिंपल मेजोरिटी हो जाएगी। यानी कि दोस्तों 140 सीटें, अगर दोस्तों 71 कोई सीट पा लेता है तो वो सिंपल मेजोरिटी से अपनी सरकार बना लेगा। सबसे पहले आपको ये याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, kerala विधानसभा चुनाव 2021 में कौन सी पार्टी सरकार बनाएगी? तो आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों सीपीआई एम, ये होती है दोस्तों Communist Party of India Marxist, M से होता है दोस्तों मार्क्सिस्ट, और इसने करीब बासठ सीटों पर हासिल की है जीत। और दोस्तों कितने चाहिए? 71 चाहिए। तो दोस्तों ये सीपीआई इसे समर्थन दे देगी, यानी कि सीपीआईएम की सरकार बन जाएगी, याद रखिएगा। और इसके मैं बताऊंगा मुख्यमंत्री भी कौन बनेंगे। दोस्तों kerala में बीजेपी इतना सत्ताधारी नहीं है, वहाँ बीजेपी के बहुत कम वोट मिलते हैं, ना के बराबर। कांग्रेस की बात करूं तो कांग्रेस को इसमें 21 सीट मिली है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, kerala के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन जो अभी वर्तमान में है, उन्होंने किस विधानसभा क्षेत्र से चुनाव जीता है? तो ये आपको ये याद रखना बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, kerala के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? पिनाराई विजयन। तो दोस्तों इनकी जो कंस्टिट्यूएंसी है वो है धर्मादम, यहाँ से दोस्तों ये चुनाव जीत गए हैं, याद रखिएगा। इनके विपक्ष में दोस्तों एक कांग्रेस के लीडर खड़े हुए थे, कांग्रेस के एक व्यक्ति खड़े हुए थे जिनका नाम था सी रघुनाथन। दोस्तों उन्हें हराकर kerala के जो सीएम है पिनाराई विजयन, उन्होंने दोस्तों ये विधानसभा क्षेत्र धर्माधरम का चुनाव जीत लिया है, याद रखिएगा। कंस्टिट्यूएंसी आपको जरूर याद रखनी है, वो है धर्माधरम, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ये kerala के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन की कंस्टिट्यूएंसी है, विधानसभा क्षेत्र है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। दोस्तों kerala के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? पिनाराई विजयन, और नए मुख्यमंत्री भी यही बनेंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
Tamil nadu विधानसभा चुनाव 2021 में बहुमत हासिल करने के लिए कितनी सीट चाहिए? तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं इसमें टोटल सीट कितनी होती हैं, दो सौ चौंतीस, याद रखिएगा। और दोस्तों इसमें जो सिंपल मेजोरिटी के लिए कितनी चाहिए, यानी कि आधे से एक ज़्यादा। तो दोस्तों अगर कोई पार्टी 118 सीट ला रही है तो वो सिंपल मेजोरिटी से वो सरकार बना लेगी Tamil nadu में। तो आइए जानते हैं कि किसने सरकार बनाई है Tamil nadu में। Tamil nadu की बात करूं तो दोस्तों विधानसभा चुनाव में कौन सी पार्टी सरकार बनाएगी? तो दोस्तों अगर मैं सीएम की सीएम की बात करूं यानी कि पार्टी की बात करूं तो दोस्तों एक है DMK पार्टी, इसकी फुल फॉर्म होती है द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम, याद रखिएगा। और इसने कितनी सीट जीती है? 119। और दोस्तों साथ के साथ कांग्रेस ने कितनी जीती है? 118 सीट वॉन करी हैं। और दोस्तों अभी मैंने बताया था कितनी सीट चाहिए मेजॉरिटी के लिए, तो दोस्तों कुल 118 सीट चाहिए मेजॉरिटी के लिए Tamil nadu में। और दोस्तों DMK सरकार कितनी लेके आई है सीट? ये लाई है 119 सीट, यानी कि ये DMK सरकार के अब नए मुख्यमंत्री बनेंगे। कौन बनेंगे ये आगे बताऊंगा एमसीक्यू में। Tamil nadu राज्य के नए मुख्यमंत्री कौन बनेंगे? DMK पार्टी से बिलोंग करते हैं, एक तरह के प्रेसिडेंट है DMK पार्टी के। तो दोस्तों इनका नाम है, आप फोटो देख सकते हैं, इनका नाम है दोस्तों MK Stalin और ये आठवें चीफ मिनिस्टर बनेंगे Tamil nadu राज्य के, याद रखिएगा। इनकी जो कंस्टिट्यूएंसी थी यानी कि विधानसभा क्षेत्र था वो था कोलाथुर, यहाँ से ये चुनाव जीत कर आए हैं और दोस्तों Tamil nadu के नए मुख्यमंत्री बनेंगे, याद रखिएगा। इनकी जो पार्टी है वो DMK है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। वर्तमान में बात करूं Tamil nadu के मुख्यमंत्री कौन थे? के पलानीस्वामी थे, अब उन्हें हटा देंगे MK Stalin, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। असम विधानसभा की बात करूं तो दोस्तों बहुमत हासिल करने के लिए कितनी सीट चाहिए असम विधानसभा में? तो दोस्तों टोटल सीट की बात करूं तो वो है असम में 126 सीट, याद रखिएगा। इसमें से अगर कोई पार्टी चौंसठ सीट ले आती है तो वो सिंपल मेजोरिटी से सरकार बना लेगी, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करूं तो दोस्तों असम विधानसभा चुनाव 2021 में किस पार्टी ने जीत लिया, याद रखिएगा। तो दोस्तों वैसे बीजेपी की सरकार है, सत्ताधारी पार्टी है बीजेपी असम में, तो इसने करीब 60 सीट जीती हैं, याद रखिएगा। और इसमें से ही कांग्रेस ने जीती है 19, याद रखिएगा। और दोस्तों कितनी चाहिए मेजोरिटी के लिए? तो दोस्तों चौंसठ सीट चाहिए, लेकिन जो बीजेपी की सीट आई हैं वो केवल 60 आई हैं, लेकिन 4 एमएलए से इसके समर्थन चाहिए, तो दोस्तों वो बीजेपी हासिल कर लेगी, यानी कि बीजेपी की सरकार रहने वाली है असम चुनावों में। असम के मुख्यमंत्री कौन बनेंगे दोस्तों? जो अभी करंट मुख्यमंत्री हैं, इनका नाम है सर्बानंद सोनोवाल, जो कि चुनाव जीत गए हैं, यानी कि इन्होंने किस विधानसभा से चुनाव जीता है ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों ये माजुली जिला, एक असम में माजुली माजुली जिला है, वहाँ से ये सर्बानंद सोनोवाल जो कि असम के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं वो खड़े हुए थे और वहाँ से ये उन्होंने चुनाव जीत लिया है। इनके विपक्ष में थे दोस्तों राजीव लोचन पेगू, जो कि कांग्रेस पार्टी से थे, उन्हें डिफीट करके सर्बानंद सोनोवाल ने माजुली से जिले से माजुली जिले से ये चुनाव जीत लिया, याद रखेगा। तो असम के नए मुख्यमंत्री कौन बनेंगे? सर्बानंद सोनोवाल ही बनेंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पांडिचेरी की बात करूं तो पांडिचेरी विधानसभा चुनाव 2021 में बहुमत हासिल करने के लिए कितनी सीट चाहिए? तो दोस्तों टोटल सीट की बात करूं तो ये हैं 30। अगर इसके आधे से एक ज़्यादा ले आए तो वो बहुमत सिंपल मेजोरिटी से सरकार बना लेगी। यानी कि अगर कोई पार्टी 16 सीट ला रही है तो वो मेजोरिटी वाली सरकार है। अगला क्वेश्चन देख लेंगे, पांडिचेरी के नए मुख्यमंत्री कौन बनेंगे? तो दोस्तों ये बनेंगे एन रंगास्वामी। याद रखिएगा, आप फोटो देख सकते हैं एन रंगास्वामी, इनकी पार्टी ने पांडिचेरी में चुनाव जीत लिया है और ये नए पांडिचेरी के मुख्यमंत्री बनेंगे। याद रखिएगा इनकी जो कंस्टिट्यूएंसी है ठड्डा चबड़ी, वहाँ यहाँ से दोस्तों इन्होंने election जीता और ये पांडिचेरी के नए मुख्यमंत्री अब कहलाए जाएंगे। याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।